Hello friends, welcome to Solar Gyan and RE news channel. September 2021 के सेकेंड हाफ 16 September से 30 September तक रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में क्या अपडेट रहा uh, उसके बारे में डिस्कस करते हैं। और ये बेसिकली जो रिन्यूएबल एनर्जी का न्यूज़ है, ये बेसिकली सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के क्या पॉलिसीज अपडेट रहा, क्या इन्वेस्टमेंट रहा, क्या रेगुलेटरी अपडेट रहा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट है discoms owed fourteen thousand six hundred seven crore to RE generators excluding dispute amounts at the end of August 2021 according to data release by the Ministry of Power. Actually Ministry of Power जो है uh, उनका एक प्राप्ति पोर्टल है, uh, उस बेसिस पे मंथली बेसिस पे uh, वो टोटल डिस्कॉम के पास कितना ड्यूज अमाउंट है RE generators as well as well जो uh, जो कन्वेंशनल जनरेटर्स हैं उसका डेटा अपडेट होता है। तो इसके बेसिस पे ही रिन्यूएबल एनर्जी जो जनरेटर्स जो जनरेटर्स हैं उनका डिस्कॉम के पास 14,607 करोड़ के आसपास ड्यूज जो है, और ये जो अमाउंट है डिस्प्यूट अमाउंट्स को निकाल करके ये data it is at the end of August 2021। Next है the Karnataka Electricity Regulatory Commission directed Karnataka Power Transmission Corporation KPTC to compensate solar project developer for generation losses. इसमें एक जो सोलर प्रोजेक्ट डेवलपर था सोलेटायर पावरटेक, उसने एक पिटीशन फाइल की थी रेगुलेटरी के पास में, क्योंकि जो उसमें कुछ ट्रांसमिशन कंस्टेंट दिखा करके जो जो जनरेटर्स था उसको बैक डाउन कराया गया था, तो उसके बेसिस पर उसने पिटीशन फाइल की थी। इसमें रेगुलेटर ने ये पाया कि नहीं, इसमें जो जनरेटर्स जो जो ट्रांसमिशन जो कंस्टेंट है, ये जो कंस्टेंट है टेक्निकल कंस्टेंट नहीं था, उसके बेसिस पर KPTCL को डायरेक्ट किया गया कंपनसेट करने के लिए at the rate of 4.43 per unit for generation losses suffered by Solitaire Powertech solar projects. और ये जो लॉस कैलकुलेट करना है, this this the losses are to be calculated from August first August 2020 until the transmission constraint remained. और ये काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट है कर्नाटका रेगुलेटरी कमीशन का। नेक्स्ट है the tariff of 2.92 per unit discovered in the manufacturing linked solar projects auction held in January last year has now been reduced to 2.54 per unit. इसका मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। इसमें क्या है कि मैन्युफैक्चरिंग लिंक सेकी ने एक टेंडर निकाला था। उस टेंडर में ये था कि जो भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगेगा, सोलर सेल प्लस मॉड्यूल, मान लीजिए 500 मेगावाट का सोलर सेल और मॉड्यूल प्लांट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाता है, तो उसके करस्पॉन्डिंग जो फोर टाइम्स जो सोलर प्रोजेक्ट्स होंगे उसके लिए पीपीए साइन होगा। उस जो जो मैन्युफैक्चरर्स होगा उससे करस्पॉन्डिंग मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाने के लिए उसका फोर टाइम्स मिलेगा इसमें।
तो बेसिकली इसमें अदानी और एज्योर जो था, इसमें जो दोनों ने 2000 मेगावाट का पीपीए मतलब 2000 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट्स एलओआई प्लेस किया गया था with corresponding to 500 megawatt of manufacturing capacity. लेकिन इस टेंडर में एक ग्रीन शू ऑप्शन भी था। ग्रीन शू ऑप्शन में इसमें जो मैन्युफैक्चरर्स और जो थे वो अपनी कैपेसिटी को बढ़ा सकते थे। तो इस ग्रीन शू ऑप्शन में फर्दर जो अदानी जो था, अदानी ने 1500 मेगावाट का solar cell module manufacturing capacity के लिए फिर दोबारा दिया था, उससे करस्पॉन्डिंग 6 गीगावाट का उसको मिला। और एज्योर ने फिर 500 मेगावाट का दिया था, तो उससे करस्पॉन्डिंग टोटल 2 गीगावाट हो गया। जो इनिशियल जो था बेसिकली जो कैपेसिटी थी इसमें 2000 मेगावाट प्लस जो बाद में 6000 प्लस टू हंड्रेड टू थाउजेंड, तो टोटल ट्वेल्व हज़ार बारह हज़ार मेगावाट का जो सोलर प्रोजेक्ट्स इसमें हो गए थे, जिसे करस्पॉन्डिंग 3 गीगावाट का सोलर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट लगाना था सेल और मॉड्यूल। लेकिन जो इसमें टैरिफ निकल के आया था, ये टैरिफ 2.92 पर यूनिट जो डिस्कवर्ड हुआ था, और चूँकि टैरिफ इसमें ज़्यादा था इसलिए कोई भी स्टेट्स आगे नहीं आ पा रहा था इसको पीपीए साइन करने के लिए। इसलिए ये एलओआई प्लेस करने के बाद भी ये जो टेंडर जो भी ये जो था बेसिकली ये नहीं हो पा रहा था। तो उसके बेसिस पे ही जो सेकी ने मैन्युफैक्चरर्स के साथ निगोशिएट करके जो टैरिफ था, टैरिफ रिड्यूस करके 2.54 पर यूनिट पर आ गया है। और आगे डिटेल्स में देखेंगे हम लोग कि इसमें तमिलनाडु, उड़ीसा और इवन आंध्र प्रदेश ने भी ये जो टोटल टेंडर थे इनकी जो है कैपेसिटी जो पीपीए साइन कर लिया है। नेक्स्ट है Power Grid Corporation of India has infused 407 crore in the joint venture company Energy Efficiency Services Limited. With the latest infusion, Power Grid's shareholding in ESL now stands at uh, 476, uh, 463 crore. और जो ESL है basically Energy Efficiency Services Limited, ये the joint venture company of Power Grid, NTPC, PFC and REC। ये चार कंपनी के जॉइंट वेंचर कंपनी है। Next JSW Future Energy Limited, hundred percent subsidiary of JSW Energy Limited, received letter of intent for 450 megawatt wind capacity from SECI. और ये जो बेसिकली सेकी से जो इसको एलओआई मिला है, आ, ये सेकी ने 1.2 गीगावाट का S T S based wind wind power projects के लिए टेंडर निकाला था ट्रांच 10, उसमें 450 मेगावाट आपको जे एस डब्ल्यू एनर्जी को मिला था, जिसके लिए सेकी ने उसको एल प्लेस किया है। नेक्स्ट है the Railway Energy Management Company Limited R E M C L issued N I T to enroll agencies और consultant to set up solar projects. These consultants will conduct surveys, prepare feasibility and detailed project report for solar photovoltaic projects in various Indian states. Uh, Railway Ministry has assigned REMCL to set up 3 gigawatt of solar power projects on vacant railway lands. मैं आपको यहाँ पर अपडेट कर दूँ और मैं आपका नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें जितने टोटल इस मंथ में टेंडर्स निकले हैं उसके बारे में अपडेट करूँगा। तो उसमें मैं आपको दिखाऊंगा आर ई एम सी एल ने बहुत सारे टेंडर्स, तीन या चार टेंडर्स निकाले हुए हैं और जो आर ई एम सी एल ने सेवन फोर्टी मेगावाट का, टू हंड्रेड समथिंग मेगावाट का भी, अ, टेंडर्स निकाला है ऑन ऑल इंडिया बेसिस। तो, अ, उस जो टेंडर्स निकाल रहे हैं उसमें जो प्रोजेक्ट्स अवार्ड आएंगे उसके लिए आर ई एम सी एल जो है कंसल्टेंट, अ, डिप्यूट कर रहा है फॉर, अ, रिगार्डिंग जो फिजिबिलिटी स्टडीज और डी पी आर बनाने के लिए। और रेलवे मिनिस्टर ने ऑलरेडी आर ई एम सी एल को, अ, एक, अ, टारगेट असाइन किया हुआ है थ्री गीगावाट का सोलर प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए ऑन ऑल इंडिया बेसिस, जो भी रेलवे के पास वैकेंट लैंड्स है उसके ऊपर प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए। नेक्स्ट है जो Chhattisgarh state electricity regulatory commission C S E R C has issued a draft to determine the feed in tariff for decentralised solar projects under component A P M Kusum. The commission has proposed generic levelized tariff of 3.51 per unit for solar photovoltaic projects during the financial year 21-22. और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पीएम कुसुम में तीन कंपोनेंट है, component A, component B, component C. जो कंपोनेंट ए है बेसिकली डिसेंट्रलाइज सोलर प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसमें कि 500 किलोवाट से लेकर के 2 मेगावाट तक के प्रोजेक्ट्स इसमें फार्मर्स या उनके एसोसिएशन, अ, प्रोजेक्ट्स लगा सकते हैं। बट इसमें उस स्कीम में ये कंडीशन ये है कि इसमें जो फीड इन टैरिफ है इसमें स्टेट रेगुलेटर को डिसाइड करना पड़ेगा। तो उसी के लिए ये स्टेट रेगुलेटर ने एक, आ, ये एक आपका ड्राफ्ट पेपर पब्लिश किया है, जिसमें कि उसने रेगुलेटर ने 3.51 पर यूनिट का, आ, प्रपोज किया है और इस पर कमेंट्स मांगी गई है। और ये जो टैरिफ है बेसिकली, आ, जो प्रोजेक्ट्स 21-22 में लाएंगे उनके लिए एप्लीकेबल होगा अगर ये टैरिफ अप्रूव्ड हो जाता है तो। इसी बेसिस पर क्या होता है कि फिर टेंडर निकलता है, ये, ये लिमिट होती है 3.51 पर यूनिट की और, आ, उसी बेसिस पर फिर ये टेंडर निकाला जाता है, जिसमें कि जो इंटरेस्टेड फार्मर्स होंगे चाहे जो एसोसिएशन होता है फार्मर्स एसोसिएशन का, उस बेसिस पर वो कोट करते हैं। नेक्स्ट है Tamil Nadu electricity regulatory commission has approved the tariff of 2.61 per unit including the trading margin of, uh, 7 paisa per unit for procuring 1000 megawatt of solar power from SECI. Tangedco will procure the power under the manufacturing link interstate transmission system program. जैसा कि मैंने इससे जस्ट पहले आपको अपडेट किया था कि सेकी ने, अ, पिछले साल, अ, मैन्युफैक्चरिंग लिंक का टेंडर निकला था, उसका रिवर्स ऑक्शन भी हो गया था और उसमें 2.92 का पर यूनिट का टैरिफ भी निकल के आ गया था। लेकिन टैरिफ इसलिए ज़्यादा था कि उसमें जो डेवलपर थे उनको अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी सेटअप करना था।
तो बट वो कोई ले नहीं पा रहा था, आ, क्योंकि वो टैरिफ ज़्यादा था। तो अब जैसा कि, अ, उसमें था कि टैरिफ इसमें कम हो गया है और इसमें जो रेगुलेटर ने, टेंजेडको ने एक्चुअली पिटीशन फाइल किया था रेगुलेटर के पास फॉर ये टैरिफ अप्रूव करने के लिए, तो रेगुलेटर ने टैरिफ अप्रूव कर दिया कि ठीक है हम, अ, 1000 मेगावाट का जो सेकी का मैन्युफैक्चरिंग लिंक जो टेंडर निकला था I S T S programme में, उसमें से हम 1000 मेगावाट ले सकते हैं 2.61 पर यूनिट पर। लेकिन उसने बोला कि ट्रेडिंग मार्जिन को निगोशिएट करने के लिए बोला है टेंजेडको को सेकी के साथ में। नेक्स्ट है Punjab energy development agency PEDA has invited bids to develop 5 megawatt of grid connected rooftop solar system under the RESCO model on government building and various locations in the states. और जो लास्ट डेट है इस बिड्स की थर्टी, थर्टी अक्टूबर 2021 है और बिड्स जो है नेक्स्ट डे ही ओपन कर दी जाएगी। नेक्स्ट है the Chhattisgarh electricity regulatory commission has issued guidelines to determine the generic levelised tariff for small hydro power projects and non fossil fuel based cogeneration plants for the financial year 21-22। और इसके लिए जो है स्टेक होल्डर से कंसल्ट, अ, कमेंट्स मांगी गई और ऑब्जेक्शन मांगा गया, अ, अप टू फिफ्थ अक्टूबर 2021 तक। नेक्स्ट है Andhra Pradesh government has agreed to procure 9 gigawatt of solarpower from SECI for states agriculture sector for the next 30 years and SECI had propose to set up 3 gigawatt each in 2024, 2025 and 2026. The tariff quoted is 2.49 per unit including SECI's trading margin. And this is the part of manufacturing linked solar projects auctioned in January last year. Adani and Azure own, uh, both own the bid. जैसा कि मैंने आपको पहले भी अपडेट कर दिया है कि ये टोटल जो मैन्युफैक्चरिंग लिंक में जो सेकी ने एल प्लेस किया अदानी और एज्योर का टोटल 12,000 मेगावाट के आसपास का, अ, प्रोक्योर किया है और तमिलनाडु ऑलरेडी 1000 मेगावाट एग्री कर गया है, अ, उड़ीसा भी इसमें 500 मेगावाट के आसपास एग्री कर गया है और नौ हज़ार मेगावाट आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने, अ, सेकी को कंसेंट दे दिया है प्रोक्योर करने के लिए। जो 9000 मेगावाट है बेसिकली ये आपका 3000 मेगावाट 2024 तक आएगा और फिर 3000 मेगावाट 2025 तक आएगा और फिर 3000 मेगावाट 2026 तक आएगा। जो इसमें टैरिफ, अ, जो दिया है उसमें 2.49 पर यूनिट का इंक्लूडिंग सेकी ट्रेडिंग मार्जिन जो 7 पैसा है वो इंक्लूड करके है। मैं आपको यहाँ पर एक और भी अपडेट कर दूँ कि आंध्र प्रदेश ने, आंध्र प्रदेश की वहाँ की एक एजेंसी है Andhra Pradesh green energy corporation limited, उसने एक टेंडर निकाला था 6.4, अ, गीगावाट का और वो टेंडर कंक्लूड भी हो गया था, बट उसमें, अ, कोर्ट केसेस हो गया था, तो उसके बावजूद वो टेंडर जो है, जो फाइनली जो है एल वाई प्लेस नहीं कर पा रहे हैं। इसलिए उस बेसिस पर लगा आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट को लगा कि ये, अ, चूँकि लिटिगेशन चल रहा और ये पता नहीं प्रोजेक्ट आएगा नहीं आ पाएगा, तो उसको कंसीडर करते हुए फिर आंध्र प्रदेश ने सेकी के साथ ये टाइप कर लिया है 9000 मेगावाट का। और टैरिफ अगर देखा जाए तो टैरिफ, अ, काफ़ी कॉम्पिटिटिव टैरिफ है, 2.49 पर यूनिट पे ये।
Next, solar rooftop installation in India was 521 megawatt in the second quarter of 2021, the highest for any quarter. जो सेकेंड क्वार्टर है आपका, सेकेंड क्वार्टर में ये मरकम ने एक रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें उसने ये बताया कि 521 मेगावाट के आसपास रूफटॉप सेकेंड क्वार्टर में लगा है, जो अब तक की सबसे हाईएस्ट है इन एनी क्वार्टर। नेक्स्ट है the Gujarat State Electricity Corporation GSECL has issued an e-tender inviting consultancy services to verify the design and drawing of a 25 solar photovoltaic projects. The projects with capacities of 10 megawatt to 100 megawatt are located near Gujarat Energy Transmission Corporation, Westland across Gujarat. और बेसिकली ये उस रिस्पेक्ट में है जिसके इसने कंसल्टेंसी के लिए जो निकाला है टेंडर जीएससीएल, जीएससीएल ने बेसिकली जीएससीएल ने एक टेंडर निकाला था आपका टू ट्वेंटी फोर मेगावाट का ग्रिड कनेक्टेड सोलर प्रोजेक्ट्स, जो कि उसमें जो प्रोजेक्ट रेंज थी 10 मेगावाट से लेकर के 55 मेगावाट तक, जो गेटको के जो वेरियस सब स्टेशन थे वहाँ पर ये प्रोजेक्ट्स आने थे और ये टेंडर अभी कंक्लूड नहीं हुआ है। उसी के लिए फिर गुजरात स्टेट इलेक्ट्रिसिटी कॉरपोरेशन ने ये निकाला है कि जिसमें जो कंसल्टेंट होंगे वो बेसिकली डिजाइन और ड्राइंग वेरीफाई करेंगे। नेक्स्ट है the Gujarat Electricity Regulatory Commission revise the additional surcharge to sixty nine paisa per unit from fifty one paisa per unit payable by open access consumer of the state discom. इसमें uh, जो गुजरात स्टेट रेगुलेटरी कमीशन ने जो आपका एडिशनल सर चार्ज है जो ओपन एक्सेस कंज्यूमर को देना पड़ता है वो 51 पैसा पर यूनिट से बढ़ा करके 69 पैसा पर यूनिट कर दिया है। नेक्स्ट है IREDA's tender for setting up solar manufacturing capacities of vertically integrated high efficiency solar modules under the production linked incentive program received a strong response from the bidder. The bidder quoted a total capacity of 56.8 gigawatt of polysilicon ingot wafer cell and module manufacturing. Uh, मेरा इरेडा के टेंडर पर जो PLI scheme manufacturing linked PLI scheme जो है इस पर एक स्पेशल आप आ, मेरा वीडियो है उसमें पूरा आप डिटेल में देख सकते हैं कि टेंडर में क्या कंडीशन थी और आप मेरे चैनल पर जाकर इसको देख सकते हैं। हाउएवर जो टेंडर निकाला था इरेडा ने आ, उसके रिस्पांस में बिट्स आ गई हैं और बिट्स का काफ़ी बहुत सही रिस्पांस रहा है इसमें। आपको यहाँ पर थोड़ा सा मैं अपडेट कर दूँ कि ये जो बिट्स है बेसिकली तीन स्टेजेज में मैन्युफैक्चरिंग है। एक तो आपका पॉलीसिलिकॉन से लेकर के मॉड्यूल्स तक का है, स्टेज वन से स्टेज फोर तक। सेकंड आपका जो है स्टेज वेफर से लेकर के मॉड्यूल तक है और थर्ड जो है सेल से लेकर के मॉड्यूल तक है। तो आप देख रहे हैं कि जो पॉलीसिलिकॉन से मॉड्यूल तक का है, मतलब आप M G metallurgical grade silicon आप बाहर से इंपोर्ट करेंगे, फिर उससे आप पॉलीसिलिकॉन से लेकर के मॉड्यूल तक बनाएँगे, पूरा इंटीग्रेटेड प्लांट बनाएँगे। इसमें आप देख रहे हैं कम से कम पाँच कंपनियों ने इसमें दिया है, जिसमें रिलायंस न्यू एनर्जी 4000 मेगावाट का है। इसमें मैक्सिमम कैपेसिटी जो कोट कर सकते थे that is the 4000 megawatt, और जो मिनिमम कैपेसिटी कोट सकते थे, कोट कर सकते थे इस टेंडर में वो है 1000 मेगावाट जो इंटीग्रेटेड प्लांट है।
तो मैक्सिमम कैपेसिटी देखिए, इसमें रिलायंस ने आपका चार हज़ार मेगावाट का दिया है, अदानी इंफ्रास्ट्रक्चर ने चार हज़ार मेगावाट का दिया है, जिंदल इंडिया सोलर ने चार हज़ार मेगावाट का दिया है, शिरडी साई इलेक्ट्रिकल ने चार हज़ार मेगावाट का दिया है और फर्स्ट सोलर इंडिया ने थ्री थाउजेंड नाइन मेगावाट का इसमें कैपेसिटी कोट किया है। तो पाँच कंपनियों ने टोटल पॉलीसिलिकॉन से लेकर मॉड्यूल तक इंटीग्रेटेड प्लांट लगाने के लिए कोट किया है। इसके अलावा हम देख रहे हैं चार कंप चार कंपनियों ने वेफर से लेकर के मॉड्यूल तक बनाने का प्रोसेस दिया है, जिसमें कोल इंडिया ने फोर थाउजेंड मेगावाट कोट किया है, लॉर्सन टुब्रो ने फोर थाउजेंड मेगावाट कोट किया है, रिन्यू पावर ने फोर थाउजेंड मेगावाट का कोट किया है और क्यूबिक पीबी ने वन थाउजेंड मेगावाट का किया है। तो ये टोटल कैपेसिटी थर्टीन थाउजेंड मेगावाट हो जाती है। <coughs> इसके अलावा इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनियों ने सेल से मॉड्यूल से लेकर के कोट किया है। तो कहने का मतलब ये कि रिस्पॉन्स जो है काफ़ी अच्छा रहा है ये। और इसमें मार्किंग सिस्टम है, इसमें मार्किंग सिस्टम ऐसे है कि एक तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी पर मार्किंग है कि मिनिमम आप वन थाउजेंड मेगावाट है और मैक्सिमम फोर थाउजेंड मेगावाट, तो जितनी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी करेंगे उस पर आपको मार्किंग मिलेगी। सेकंड, कितना आप इंटीग्रेट कर सकते हैं। <coughs> तो पॉलीसिलिकॉन से मॉड्यूल तक का अगर है तो इसमें मैक्सिमम मार्क्स मिलेगा, फिफ्टी मार्क्स है। वेफर से मॉड्यूल है तो ये भी थर्टी फाइव है और सेल से मॉड्यूल ट्वेंटी मार्क्स है। तो जो ऊपर वाली जो कंपनियां, जो चार कंपनियां ने जो किया हुआ है, Reliance new energy, Adani, Jindal and Shirdi ने, इन सबको फुल मार्क्स मिलेंगे क्योंकि ये मैक्सिमम कैपेसिटी भी है, प्लस साथ में <coughs> प्लस साथ में टोटल पॉलीसिलिकॉन टू मॉड्यूल तक का है। अब ये डिपेंड करता है कि कितनी कंपनियों को फाइनली अवार्ड मतलब ये दिया जाता है पीएलआई स्कीम में, क्योंकि इसमें पीएलआई भी कोट करना था कि आप पाँच साल में कितना पीएलआई लेंगे मॉड्यूल के लिए, प्रोडक्शन इंसेंटिव के लिए। तो काफ़ी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है ये। Next, Torrent Power acquires 156 megawatt wind projects from CESC for 790 crore. और जो ये विंड पावर प्रोजेक्ट्स हैं they are situated in Gujarat, Rajasthan and Madhya Pradesh. Next है Adani group will invest 20 billion dollar in RE generation and component manufacturing over the next 10 years and produce the world's cheapest green electron. और ये Adani Green's plan include tripling its renewable power generation capacity over the next four years. Over the next four years, uh, green hydrogen production, powering all data centers with renewable energy and turning its port into net carbon zero by 2025. It plans to spend over 75% of the capital expenditure until 2025 on green technology. और हम देख सकते हैं कि अदानी ग्रुप ग्रुप का जो ये अनाउंसमेंट है काफ़ी बड़ा अनाउंसमेंट है इंडिया पर्सपेक्टिव में और आरई फील्ड के सेक्टर में। और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि रिलायंस भी जो है काफ़ी बिग वे में रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में आ रहा है, ये फोर गीगावाट फैक्ट्री इंस्टॉल करने जा रहा है, जिसका कि इन्वेस्टमेंट टारगेट अभी रिलायंस ने जो दिया है सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का है, जो कि अराउंड टेन बिलियन डॉलर का उसका इन्वेस्टमेंट है। लेकिन अदानी ने उससे भी बड़ा अनाउंसमेंट है ट्वेंटी बिलियन डॉलर का।
नेक्स्ट है the goods and service tax GST council has recommended the to raise the GST and solar component from 5 percent to 12 percent. और जो जीएसटी काउंसिल ने अभी 5 परसेंट ट्वेल्व परसेंट के लिए जीएसटी जो रेट है उसने बढ़ा दिया है और ये इफेक्टिव है फर्स्ट अक्टूबर 2021 से। इससे पहले जो जीएसटी रेट जो इंट्रोड्यूस किया गया था तो उस समय सोलर मॉड्यूल्स पर पाँच परसेंट था। और मैं यहाँ पर आप अपडेट कर दूँ कि जो अगर सोलर कोई भी अगर ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर सोलर प्रोजेक्ट्स लगाता है उसमें तो उसमें एक्चुअली दोनों कम, दोनों कंपोनेंट होते हैं, मटेरियल प्लस सर्विसेज। तो उसको सेवेंटी थर्टी रेशियो में डिवाइड किया जाता है। जो सेवेंटी परसेंट जो आपका है मटेरियल पोर्शन कंसीडर किया जाता है और थर्टी परसेंट सर्विसेज कंसीडर किया जाता है। तो जो मटेरियल पोर्शन है सेवेंटी परसेंट का, पहले पाँच परसेंट देना पड़ता था, अब वो बढ़ करके ट्वेल्व परसेंट हो गया है। और जो सर्विसेज सेक्टर है वो अठारह परसेंट है। तो इफेक्टिवली पहले जो जीएसटी स्ट्रक्चर था टोटल 8.9 परसेंट था, बेसिकली पाँच percent on seventy percent and eighteen percent on thirty percent, जो कि बढ़ करके अब थर्टीन पॉइंट एट परसेंट हो गया है इफेक्टिवली, अगर टोटल अगर हम लोग बात करते हैं तो। नेक्स्ट है various C P S Us, central public sector undertakings were declared winner in IREDA's auction for 5 gigawatt of grid connected solar projects tranche 3 under the C P S Us phase 2 scheme of MNRE. Ceiling tariff for the project was increased to 2.45 uh, per unit from 2.2 per unit. और uh, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि ministry of new and renewable energy की एक स्कीम है C P S U phase two. पहले एक C P S U phase one हुआ करता था जो कि एक हज़ार मेगावाट की बात करता था। उसके बाद C P S U phase two launch किया गया था बारह हज़ार मेगावाट का। तो जो C P S U phase two है उसमें से ट्रांच वन और ट्रांच टू इसकी जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी थी पहले सेकी थी, और जिसके कि सेकी ने टेंडर निकाला था आपका ट्रांच वन और ट्रांच टू के लिए। उसके बाद इसकी जो इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी जो है सेकी से करके फिर इरेडा को कर दिया गया था, जिसके लिए इरेडा ने पाँच हज़ार मेगावाट का ट्रांच थ्री टेंडर निकाला था। और उस टेंडर का ही है कि इसमें जो इस टेंडर में ये है कि केवल सी पी एस यूज या जो गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं, स्टेट गवर्नमेंट एजेंसीज और सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसीज, जो कंपनियां हैं जो स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट की, बस वही पार्टिसिपेट कर सकती हैं, क्योंकि इसमें मैंडेटरी है। इसमें जो सोलर सेल और मॉड्यूल जो होंगे, जो कंपोनेंट होंगे, वो मेड इन इंडिया होने चाहिए, जो डब्ल्यू टी ओ कंप्लायंस को फुलफिल करने के लिए किया गया इसमें। तो जो इसमें जो कंपनियों को मिला है, ये एस जे वी एन लिमिटेड ने हज़ार मेगावाट का कोट किया था। और जो इसमें वी जी एफ, इसमें ऑलरेडी आपका टैरिफ फिक्स है। <coughs> पहले इसका टैरिफ 2.2 पर यूनिट था, जिसको बढ़ा करके 2.45 पर यूनिट कर दिया गया था। तो टैरिफ फिक्स है, आपको इसी टैरिफ पर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करनी है। इसके लिए इस टैरिफ को मीट करने के लिए आपको कितने फंड और रिक्वायरमेंट होती है उस पर बीडिंग की जाती है। तो इसमें जो लिमिट है बेसिकली 70 लैक्स पर मेगावाट की लिमिट है, उस पर आपको कोट करना पड़ेगा। तो इसमें एस जे ने एस जे को वन थाउजेंड मेगावाट मिला था, जिसमें कि एस जे ने forty four point seven two lakhs per megawatt quote किया था। फिर उसके बाद एन एल सी इंडिया ने 510 मेगावाट कोट किया था, 510 मेगावाट एन एल सी इंडिया को मिला है, जिसमें कि उसने forty four point seven four lakhs per megawatt quote किया है।
उसके बाद N H P C limited one thousand megawatt का, जिसने 44.9 लैक्स पर मेगावाट कोट किया है। इरकॉन इंटरनेशनल ने पाँच को भी 500 मेगावाट मिला है, जिसके 44.94 मेगावाट उसने कोट किया है। उसके बाद जो बैलेंस कैपेसिटी, जो टोटल कैपेसिटी एनटीपीसी ने कोट किया है, जिसमें कि one nine nine zero megawatt मिला है, जिसको एनटीपीसी ने 44.95 लैक्स पर मेगावाट कोट किया है। तो टोटल 5000 मेगावाट ये एलोकेट हो गया है ये पांच कंपनियों में, जिसमें कि सबसे बड़ा जो है एनटीपीसी को मिला है करीब करीब 2000 मेगावाट के आसपास। उसके बाद हज़ार मेगावाट और हज़ार मेगावाट एस और एनएचपीसी ने लिया है। उसके बाद बैलेंस कैपेसिटी एनएलसी और इरकॉन ने लिया है। नेक्स्ट है solar photovoltaic PV cell and module manufacturers Premium Energy has raised 200 crore from climate investment focused private equity manager GEF Capital Partners. Premier Energy will infuse the funds to expand its solar PV cells and module manufacturing capacity. और तो ये company basically the company will invest the equity capital for adding 2 gigawatt each of cell and module manufacturing and investment of over 1200 crore over the next two years is planned for production using the monocrystalline PERC technology. और आपको मैं अपडेट कर दूं कि जुलाई 2021 में ही प्रीमियर एनर्जी ने 750 मेगावाट का सोलर सेल और मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी हैदराबाद में स्टार्ट किया है। नेक्स्ट है Punjab State Electricity Regulatory Commission has held the curtailment of power generated by seven solar project developers in 2022 unjustifiable. और ये काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट है। इसमें जो जो solarpower डेवलपर्स एसोसिएशन थे उन्होंने पिटीशन फाइल की थी ये कर्टेलमेंट को लेकर के, जिसके बेसिस पर पंजाब रेगुलेटर ने जो है काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट दिया है और इसमें डायरेक्ट किया है Punjab State Power Corporation Limited to release the payment for the power injected in the grid along with the late payment surcharge, और उसको डायरेक्ट भी किया है पीएसपीसीएल को। नेक्स्ट है the government aims to meet 60% of power demand at the major ports through solar wind power. Currently renewable meet less than 10% of the power demand at the ports. Next है Indian solar module manufacturer Waaree Energy has filed its draft red herring prospect prospectus DRHP with SEBI to raise the fund via the initial public offering. तो बेसिकली वारी एनर्जी जो है ये बेसिकली आईपीओ इशू करने जा रहा है, उसके लिए उसने सेबी के पास इसने ड्राफ्ट डीआरएचपी अभी फाइल किया है। जो आईपीओ लॉन्च करेगा उसके लिए जो इन्वेस्ट जो मार्केट से उसका जो टारगेट है वारी एनर्जी का 1350 करोड़ का है। अभी आज की डेट में जो वारी की जो इंस्टॉल कैपेसिटी है, मॉड्यूल मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है, 2000 मेगावाट के आसपास है और ये तीन लोकेशंस पे है ये बेसिकली, जो कि सूरत, टम्प एंड नंदीग्राम, तीन जगह पर ये कंपनी जो solar module manufacturing capacity वारी की जो है तीन जगह पे है ये। और इसका और टारगेट है मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने का, तो उसके लिए वारी एनर्जी आईपीओ के थ्रू <coughs> आईपीओ के थ्रू फंड कलेक्ट करना चाहती है। नेक्स्ट है the Indian Renewable Energy Development Agency IREDA has announced that it will soon float an initial public offering of the fresh equity shares and issue green bonds in domestic and international market to mobilise capital for lending. Renewable energy के फील्ड में जितनी सारी कंपनियां हैं बहुत एग्रेसिवली अब आज की डेट में आ रही हैं। इससे पहले हमने, इससे लास्ट मंथ हमने न्यूज़ सुना था कि N T P C R E, N T P C renewable energy limited R E L करके है, वो भी उसके लिए भी वो I P O file करेगा। और भी बहुत सारी कंपनियां जो रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में वो भी I P O ला रही हैं। तो ये है कि रिन्यूएबल एनर्जी के बीच में काफ़ी कंपनियां एग्रेसिवली आ रही हैं और मार्केट से पैसा लेना है, क्योंकि उनको बहुत सारे ये तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी लगाना है या प्रोजेक्ट्स लगाना है, ये सही रेट है, इसको फंड करना है। <coughs> नेक्स्ट है Coal Lignite Urja Vikas, a joint venture company of Coal India and National Lignite Corporation, issued a tender to set up forty megawatt ground mounted grid connected solar photovoltaic power projects for south eastern coal fields at Bishrampur and Bhatgaon in Surajpur district, Chhattisgarh. Next है NTPC has revised its renewable energy target to sixty gigawatt by twenty thirty two. और अभी आज की डेट में अगर हम लोग बात करें एनटीपीसी, तो company said the total of one five six zero megawatt of renewable bids finalised in the country had been won in the financial year twenty twenty one. मतलब पंद्रह सौ साठ मेगावाट का जो आर ई प्रोजेक्ट्स के जो बिड्स हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वन में उसने मिला है और थ्री ट्वेंटी फाइव मेगावाट का इस फाइनेंशियल ईयर में अब तक का डेट में ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक मिल गया है। और अगर हम आज के डेट में अगर ऑपरेशनल और डेवलपमेंट स्टेज की बात करते हैं तो NTPC has nearly one point five gigawatt of operational renewable capacity and three gigawatt projects are in development stage. मतलब ये बिट्स मिल गया है, अवार्ड हो गया है और उसको कंस्ट्रक्ट कर रही है। While tenders have been issued for five gigawatt of new capacity, NTPC ने पाँच गीगा पाँच हज़ार मेगावाट के लिए अलग से टेंडर भी इशू किया हुआ है। अंडर आउटसोर्स और डेवलपर मोड, इसमें अगर बात करते हैं तो NTPC four point seven gigawatt is operational and seven में seven ninety megawatt is under construction. मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर क्लेरिफाई कर दूं, बेसिकली क्या है, एनटीपीसी दो मोड्स में टेंडर निकालता है। एक तो ईपीसी मोड जिसमें कि प्रोजेक्ट्स वो खुद ओन करता है, सेकंड है डेवलपर मोड में, वो जैसे सेकी टेंडर्स निकालता है सेम वैसे एनटीपीसी टेंडर्स निकालता है। उस टेंडर्स में जो प्राइवेट डेवलपर्स या कोई और भी डेवलपर्स हैं वो उनको बिड्स मिल जाता है, एनटीपीसी उनके साथ पीपीए साइन करता है, फिर फर्दर किसी और डिस्कॉम के साथ पीएसए साइन कर सकता है। इसमें इस टाइप के प्रोजेक्ट्स में एनटीपीसी जो होता है ट्रेडिंग मार्जिन लेता है। तो एनटीपीसी दो टाइप में प्रोजेक्ट्स लगा रहा है, तो ईपीसी मोड और एक डेवलपर मोड। जो मैंने आपको भी जस्ट नीचे वाला बताया कि जो डेवलपर मोड में है एनटीपीसी ने 4.7 गीगावाट का जो है कैपेसिटी लगा रखा है थ्रू प्राइवेट डेवलपर्स और 790 मेगावाट का जो है अंडर कंस्ट्रक्शन स्टेज में है। नेक्स्ट है Adani Renewable Energy has signed an agreement with Essel Green Energy to acquire its 40 megawatt operational solar projects in Odisha for 290 crore. और जो ये 40 मेगावाट का प्रोजेक्ट्स है ये सेकी के वीजीएफ स्कीम में आ, और ये जो 40 मेगावाट का प्रोजेक्ट्स है ये बेसिकली एस एल ग्रीन ने 40 मेगावाट का प्रोजेक्ट्स लगाया ये उड़ीसा में सेकी के वीजीएफ स्कीम में, जिसमें कि जो टैरिफ है आपका 4.23 पर यूनिट निकल के आया है। और इसमें 25 साल के लिए हो तो 3 साल ये प्रोजेक्ट लग गए हैं, इसलिए 22 साल की लाइफ बची हुई है। और इस एक्विजिशन के साथ जो अगर अदानी के रिन्यूअल पोर्टफोलियो की हम लोग बात करते हैं तो टोटल 19.8 गीगावाट की हो गई है, जिसमें कि 5.4 गीगावाट कैपेसिटी जो है ऑपरेशनल है, 5.7 गीगावाट के प्रोजेक्ट्स अंडर कंस्ट्रक्शन स्टेज में है, मतलब अदानी को मिल गया, और 8.7 गीगावाट इन द पाइपलाइन। जो आपका पाइपलाइन वाले प्रोजेक्ट्स हैं बेसिकली ये majority projects manufacturing link tender वाले हैं। नेक्स्ट है, as per the new amendments to the REC mechanism it will remain valid until it is sold. As per the earlier guidelines the validity of RECs were 1095 days. The changes are expected to provide flexibility to the players and address uncertainty regarding the REC validity period among other things. तो होप दोस्तों मेरा आपको September 2021 का सेकंड हाफ का वीडियो आपको renewable energy की न्यूज़ के ऊपर आपका अच्छा लगा होगा। आपको अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग इस चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों को भी फॉरवर्ड करिए। फिर आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टोटल इस September का एक समरी की जिसमें टोटल कितने आपके renewable energy के प्रोजेक्ट्स कितने लगे और क्या उस मंथ में September मंथ में कौन से टेंडर्स निकल के आए, किसका बिड्स ऑक्शन हो गया, किसके बिड्स सबमिट हो गए और क्या कैपेसिटी, टोटल कैपेसिटी क्या रही, क्या जनरेशन रहा, उन सब के बारे में फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए thank you, जय हिंद।